के साथ फुसफुसा रहे हैं और वो लोगों से पूछते हैं कि कोई प्रॉब्लम है तो यहाँ पर वो बात करते हैं, वो लोगों से पूछते हैं। तो सभी लोग जो हैं वो चुपचाप बैठे हुए होते हैं, कोई भी नहीं बोलता। लेकिन जो सरोज है वो सबके सामने बोलती है कि जो ओम प्रकाश है वो बीपीएल की लिस्ट में होने चाहिए क्योंकि वो लैंडलेस लेबर हैं। और फिर सरोज कहती है कि वो और उसकी फैमिली जो है बहुत ज़्यादा पुअर है और सभी इस बात से एग्री करते हैं। तो सरपंच कहते हैं कि फिर उसका नाम इस लिस्ट में क्यों नहीं है? तो सरपंच उनसे पूछते हैं उन टीचर से जिन्होंने ये सर्वे तैयार किया था। तो यहाँ पर वो कहते हैं कि ओम प्रकाश के घर पर जब वो गए थे तो वहाँ पर ताला लगा हुआ था, तो हो सकता है वो कहीं पर काम ढूँढने के लिए गए हुए हों। तो यहाँ पर जो सरपंच हैं वो इंस्ट्रक्ट करते हैं कि ओम प्रकाश की जो फैमिली है उसकी इनकम को देखा जाए, पूरी लिस्ट तैयार की जाए और ये देखा जाए कि गवर्नमेंट ने जो लाइन डिसाइड की है क्या वो सचमुच में उस लाइन से अंडर है, क्या वो सचमुच में जो ओम प्रकाश हैं वो बीपीएल की लिस्ट में आते हैं और अगर ऐसा है तो उनका नाम भी लिस्ट में डाला जाए। ठीक है, अभी नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। ओके ओके सॉरी सॉरी यहाँ पर इम्पोर्टेंट है ये ये और मैं बॉक्स भूल गई थी, ये बॉक्स करते हैं पहले। ग्राम सभा एक की फैक्टर का रोल निभाती है क्योंकि कहीं ना कहीं उनकी वजह से ग्राम पंचायत अपने रोल एंड अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को अच्छे तरीके से निभाती है। क्योंकि एक ऐसा प्लेस है जहाँ पर मीटिंग्स होती है पंचायत की, पंच की एंड एडल्ट्स की, मतलब ग्राम सभा में जो 18 या 18 साल से अबव के लोग आते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, जो ग्राम पंचायत होती है ना वो सारी की सारी प्लानिंग उन लोगों के आगे रखती है जो ग्राम सभा के सदस्य हैं। तो इससे क्या रहता है, एक ट्रांसपेरेंसी रहती है और ट्रांसपेरेंसी रहती है वहाँ पर करप्शन कम होता है। तो जो ग्राम सभा है ये प्रिवेंट करती है पंचायत को कि वो गलत काम ना करे, मनी का मिसयूज़ ना करे और सर्टेन पीपल को फेवर ना करे। तो जो ग्राम सभा है वो एक तरफ से जो इलेक्टिव रिप्रेजेंटेटिव होते हैं जैसे पंच या सरपंच जो हैं, इन पर अपनी आईज़ रखती हैं, इन पर पूरा ध्यान रखती हैं कि वो अपना काम अच्छे से कर रहे हैं एंड वो ये देखती हैं कि क्या उन्होंने जिनको जिन्होंने उनको सेलेक्ट किया है, सॉरी उन्होंने जिनको सेलेक्ट किया है तो क्या वो सही में रिस्पॉन्सिबल हैं या नहीं हैं। तो वो ऐसी चीज़ों पर भी ध्यान रखती हैं ताकि अगर वो सही से काम करे तो वो री इलेक्शन में उनको दोबारा जिता सकते हैं और अगर वो ढंग से काम नहीं करेंगे तो पाँच साल का टेन्योर होता है पंच का और पंचायत का, तो उनको वो हटा सकते हैं और उनकी जगह पर कोई और वो ला सकते हैं। ठीक है। द ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत जो है वो रेगुलरली मीटिंग करती है और जो भी डेवलपमेंट प्रोग्राम्स है उनको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करती है जो भी विलेज उसके अंडर में आते हैं। और जो ग्राम पंचायत के वर्क हैं ये कौन अप्रूव करता है? ग्राम सभा। ग्राम सभा कुछ स्टेट्स में कमेटी को बनाते हैं। वो कमेटी कौन सी होती है? वो कमेटी होती है कंस्ट्रक्शन या फिर डेवलपमेंट कमेटी।
और इसमें कौन कौन मेंबर इंक्लूड होते हैं? इसमें ग्राम सभा के मेंबर इंक्लूड होते हैं, ग्राम पंचायत के मेंबर इंक्लूड होते हैं जो मिलकर एक स्पेसिफिक टास्क करते हैं। अब यहाँ पर वही बात बताई गई है कि हरदास विलेज में कैसे पानी की जो प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट करने के लिए एक मीटिंग मीटिंग जो है वो रखी गई, जिसके अंदर ग्राम सभा के कुछ सदस्य थे, सरपंच थे एंड कुछ मेंबर्स थे एंड सेक्रेटरी थे। तो यहाँ पर ग्राम पंचायत के जो मेंबर हैं वो डिस्कस करते हैं कि किस तरीके से हैंडपम्प जो है उसको डीपन किया जा सकता है और जो वेल है उसको क्लीन किया जाए। तो सरपंच यहाँ पर कहते हैं कि उनको जो गवर्नमेंट की तरफ से पैसे मिले हैं तो वो इसकी मेंटेनेंस में यहाँ पर लगा सकते हैं। अब जो ग्राम सभा के मेंबर्स थे वो एग्री हो गए और जो सेक्रेटरी है उन्होंने इस डिस्कशन को रिकॉर्ड कर लिया। जो मेंबर्स थे they went on discussion the options for long term solution. अब जो मेंबर्स थे वो एक लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन की तलाश में थे और वो कुछ ऑप्शंस जो है वो डिस्कस कर रहे थे। और यहाँ पर कहीं ना कहीं ये श्योरिटी थी कि जो ग्राम सभा के मेंबर्स हैं वो इन क्वेश्चंस को नेक्स्ट मीटिंग में पूछेंगे। तो जो पंच है वो पूछते हैं कि जो ये वाटरशेड प्रोग्राम है क्या ये एक सब्सटेंशियल डिफरेंस लाएगा वाटर लेवल में, क्या वाटर लेवल में एक मेजर डिफरेंस देखने को मिलेगा? और बहुत सारा डिस्कशन हुआ, फिर बाद में ये डिसीजन लिया गया कि जो ग्राम पंचायत है अब उसको अप्रोच करना चाहिए ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर को और फिर उनको इन्फॉर्मेशन इस स्कीम के बारे में लेनी चाहिए। अब यहाँ पर बात करते हैं three levels of panchayats. Three level में जो फर्स्ट टीयर आता है वो किसका आता है? पंचायती राज सिस्टम का। तो पंचायती राज सिस्टम जो है वो फर्स्ट ईयर होता है या लेवल ऑफ डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होता है। इसमें जो पंच और जो ग्राम पंचायत होते हैं वो आंसरेबल होते हैं ग्राम सभा के मेंबर्स को, मतलब वो जवाबदेही देते हैं कि वो क्या डेवलपमेंट प्रोग्राम करने वाले हैं या कर रहे हैं, और वो किसको जवाब देते हैं? ग्राम सभा को। ऐसा क्यों? क्योंकि ग्राम सभा के सदस्य ही इनको इलेक्ट करते हैं। अब पंचायती राज सिस्टम को दो लेवल में और एक्सटेंड किया गया है। एक तो है ब्लॉक लेवल पे। ब्लॉक लेवल को क्या कहा जाता है? जनपद पंचायत या फिर पंचायत समिति। और पंचायत समिति में बहुत सारे ग्राम पंचायत इसके अंडर में आते हैं। अब पंचायत समिति के ऊपर कौन होता है? इनके ऊपर होते हैं डिस्ट्रिक्ट पंचायत या फिर जिला परिषद जिन्हें कहते हैं। अब आप लोग कंफ्यूज ना हो तो मैं आप लोगों को दोबारा से बता देती हूँ कि फर्स्ट, सेकंड और थर्ड टीयर कैसे है। देखिए, फर्स्ट लेवल पे आते हैं ग्राम पंचायत, ठीक है, मैं पी लिख देती हूँ पंचायत से। अब इनके ऊपर कौन से होते हैं? ग्राम पंचायत के ऊपर ब्लॉक लेवल पर होते हैं जनपद पंचायत, जे से जनपद और पी से पंचायत, और जिनको पंचायत समिति भी कहते हैं। और इनके अबव कौन होते हैं? इनके अबव होते हैं जिला परिषद या फिर जिन्हें हम डिस्ट्रिक्ट पंचायत भी कहते हैं। तो आपको ऐसे याद रखना है।
जिला परिषद जो है वो डेवलपमेंट प्लान बनाते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे with the help of panchayat samiti. ये क्या रेगुलेट करते हैं? मनी डिस्ट्रीब्यूट करते हैं और मनी डिस्ट्रीब्यूशन को रेगुलेट करते हैं जो किनको दी जाती है? ग्राम पंचायत को दी जाती है। हर स्टेट में कॉन्स्टिट्यूशन की कुछ गाइडलाइन होती है रिगार्डिंग पंचायत्स, और यहाँ पर आइडिया ये होता है कि हर इंसान को स्पेस दिया जाए पार्टिसिपेशन के लिए और उनको आवाज़ उठाने का मौका दिया जाए। तो यहाँ पर हमारा ये चैप्टर फिनिश होता है।